हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? आज जो टॉपिक मैं आपके सामने लेकर आई हूँ वो भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टॉपिक तो सारे इंपॉर्टेंट होते हैं जिनको हम डिस्कस करते हैं, क्योंकि ये हमारी डे टू डे लाइफ के लिए दे आर वेरी इंपॉर्टेंट. कुछ मेरे फ्रेंड्स का मैसेज आया था रिगार्डिंग रुद्राक्ष कि कौन से मुखी के रुद्राक्ष पहनना उनके लिए अच्छे होते हैं और इसके क्या बेनिफिट्स हैं, ये मैं आज आपको बताना चाहूँगी कि ये रुद्राक्ष जो है इसे कौन पहने और कितने मुखी के रुद्राक्ष पहनना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। रुद्राक्ष जो है आपने देखा होगा ये ज़्यादातर हमारे साधु संत आपको पहने दिखेंगे। ये लॉन्ग माला पहनते हैं और उसको बाद उसको जप करते हैं उसकी। ये हमारे पूरे बॉडी को प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम ईवल। जितने भी बुराई का हमें लगता है कि बुराई हमारे साथ ना चले, हमारे पास ना आए, इसलिए हम रुद्राक्ष ग्रहण करते हैं ताकि हम उस बुराइयों से बच सकें। It will definitely protect you from evil spirits. Yes, ये बहुत ही पायस होती है, बहुत ही होली होती है। और अब हमें कौन सा पहनना चाहिए जिससे हम लोग आ, हम प्रोटेक्टेड रहें और हमारे हमें फ़ायदा रहे। Let me tell you about Panchmukhi Rudraksh. Panchmukhi Rudraksh जो है ये हमारे मन में पॉजिटिविटी लाता है। अगर आपको लगता है कि आप कहीं ना कहीं आपका मन बहक गया है, आपको बहुत ही नेगेटिव विचार आपके मन में आ रहे हैं, तो आप पंचमुखी रुद्राक्ष पहन सकते हो। हमारे मन की स्टेबिलिटी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इसके लिए हम हमें कोई ना कोई रत्न का सहारा लेना पड़ता है, कोई ना कोई ऐसी वस्तु धारण करनी पड़ती है जिससे हमारा मन स्ट्रांग हो सके। So to make our mind strong we should wear Panchmukhi Rudraksh. आपको देखना पड़ेगा कि ये कितना प्योर आपको मार्केट में मिल रहा है। आपको सर्च थोड़ा करना पड़े पड़ेगा कि आपको शुद्ध और सच्चे रुद्राक्ष आपको मिल सके। नेक्स्ट is द्विमुखी। द्विमुखी जो रुद्राक्ष है इसको सिर्फ मैरिड लोग ही पहने। इसको पहनने से जो हस्बैंड वाइफ हैं उनके रिलेशन बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। जो भी मैरिड कपल्स हैं जिनको लग रहा है कि उनकी कहीं कहीं लाइफ में ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि वो एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, so I will recommend you द्विमुखी रुद्राक्ष जो आप पहनिए और इससे आपका जो बॉन्ड है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट is Shanmukhi.
षणमुखी जो है ये बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है। जो बच्चे जिनका concentration is getting very weak day by day, या उनको शुरू से ही ऐसा लगता है कि वो नहीं पढ़ पा रहे हैं, उनको लर्न करने में उनकी जो क्षमता है वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो आप षणमुखी रुद्राक्ष ग्रहण करिए। ये जो बच्चे हैं, जो 14 इयर्स से बिलो बच्चे हैं, वो भी पहन सकते हैं इसको। Then is Gauri Shankar Rudraksh. Gauri Shankar Rudraksh नाम ही इतना ज़बरदस्त है। ये हमारे शिव जी के नाम और गौरी माँ के नाम पर रखा गया है। ये जो रुद्राक्ष है इसको पहनने से हमारे सारे जो सेवन चक्रास हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं। आपने मेरा पहला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने सेवन चक्रास को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, एक्टिवेट करने के लिए मैंने कुछ आपको आ, मंत्र भी बताए थे and how to go about it ये भी बताया था। सिर्फ गौरी शंकर रुद्राक्ष पहनने से ही आपके सेवन चक्रास जो है वो एक्टिवेट हो जाते हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगी। जो हमारे दर्शक हैं जो रुद्राक्ष पहनने के इच्छुक हैं और मुझसे जिन्होंने प्रश्न किया था जानने के लिए कि कौन सा रुद्राक्ष उनके लिए अच्छा होगा, बेनिफिट होगा, तो ये मैं एक छोटा सा वीडियो मैंने आपके लिए बनाया। I hope it is quite beneficial for you. Keep watching my videos, small small tips भी देती हूँ। आप मेरे वीडियोस को खूब सारा सब्सक्रिप्शन दीजिए, लाइक कीजिए and wait for me next Friday. See you again, bye and take care.